Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में हम सभी क्लास ट्वेल्थ की हिंदी इलेक्टिव से जो आपकी कविता है भरत राम का प्रेम और पद, इसकी easy summray यहाँ कह सकते हो quick revision करने वाले हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। और अगर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो class twelve E S P new group search मारकर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आप अगर बाकी चैप्टर्स की वीडियोस को देखना चाहते हैं फुल एक्सप्लेनेशन, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहां पे आपको प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया जाएगा जहां से आप बाकी की वीडियोस देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं भरत राम का प्रेम। इसकी मूल संवेदना या इसका प्रतिपाद्य या कह सकते हो उसकी समरी क्या है। तो भरत राम का प्रेम कविता रामचरितमानस के अयोध्या कांड से ली गई है, जिसमें राम वन गमन के पश्चात यानी कि जब भगवान श्री राम वन में चले जाते हैं तो भरत की क्या व्याकुल मनोदशा हो जाती है और जो उनके साथ होता है वो बताया गया है। भरत बहुत भावुक हो जाते हैं और बताते हैं अपने दिल से कि वो भगवान श्री राम से बहुत प्यार करते हैं। वे कहते हैं कि विधाता इस प्रेम भाव को सहन नहीं कर सका और माता के रूप में उसने व्यवधान उपस्थित कर दिया। राम के वन गमन से जितनी भी भगवान श्री राम की माताएं थी वो बहुत ज्यादा दुखी थे, अयोध्या के सारे नगरवासी दुखी थे और भरत कहता है कि इसका कारण मैं हूं सिर्फ। तो पुल की शरीर सभी प्रेम प्यासे नयन, यहां तक ये काव्यांश है। इसका प्रसंग ऐसा होगा कि वन गमन के बाद भरत की मनोदशा का वर्णन किया गया है। इसमें व्याख्या में ये लिखेंगे आप कि चित्रकूट में एक सभा आयोजित की जाती है जहां राम अपने भाई भरत की प्रशंसा करते हैं, तो मुनि वशिष्ठ भरत से भी अपने मन की बात व्यक्त करने के लिए कहते हैं। तो भरत बहुत कुछ कहना चाहते थे और वो भरी सभा में खड़े होकर कहते हैं, वो कहते हैं कि कमल के समान नयन से आंसुओं की बाढ़ सी आ जाती है। और वो कहते हैं कि मुझे जो कुछ भी कहना था वो तो मेरे गुरुजन पहले ही कह चुके हैं, इससे अधिक मैं और क्या बोलूं। मैं अपने स्वामी श्री राम का स्वभाव बहुत अच्छे से जानता हूं, वे तो अपराधी पर भी क्रोध नहीं करते, मुझ पर उनकी बहुत विशेष कृपा और प्यार रहा है। मैंने तो कभी खेल में भी कभी ऐसा नहीं देखा कि वो गुस्सा करते हो, वो हमेशा से मुझे जिताते हैं, खुद हार जाते हैं, कभी किसी को ठेस नहीं पहुंचाते और मैंने हमेशा उनका सम्मान किया है। कभी उनके अलावा, मतलब आप ये कह सकते हो कि उनके खिलाफ कुछ मुंह नहीं खोला। मैं अपने भाई और स्वामी राम से इतना प्रेम करता हूं कि मेरे नेत्र आज तक प्रभु राम के दर्शन से तृप्त नहीं हुए, मैं उनको लगातार देखते रहना चाहता हूं। मातु मंदी में साधु सुचाली डैश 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 सुम्बुक काली। अब इसमें क्या है कि भरत इन पंक्तियों में कहते हैं कि उन्हें यह अच्छा नहीं लग रहा कि वे ये कहें कि कौन अच्छे स्वभाव का है और कौन अच्छे स्वभाव का नहीं है, इसका निर्णय और लोग कर सकते हैं। अर्थात वे अपनी माता कैकेयी के लिए अब शब्दों का प्रयोग करें और स्वयं को अच्छे स्वभाव का कहें तो ऐसी बात, ऐसी बातें मन में लाना भी बहुत बड़ा अपराध है, अपनी माँ के प्रति कोई नहीं बोल सकता। भरत सपने में भी किसी को दोष नहीं देना चाहते, इसलिए वो कहते हैं कि कोदव यानी कि बहुत ही निम्न श्रेणी का अनाज होता है, कोदव की बाली से उत्तम अनाज प्राप्त नहीं हो सकता और काली घोंगी में भी उत्तम कोटि का मोती नहीं मिल सकता। यानी कि वो खुद को ही कहते हैं कि मेरी वजह से ही सब हुआ है, मेरा दुर्भाग्य है और मुझे मेरी वजह से ये दुख मिला है। फिर अगला पद है कि इसमें तुलसीदास जी की रचना गीतावली से ये पद लिया गया है। इन पदों में भगवान श्री राम जब वन गमन के लिए चले जाते हैं तो माता कौशल्या की क्या हालत होती है, वो वियोग, वो पीड़ा, वो दशा, वो बताया गया है इसमें। तो पहले पद में वे भगवान राम के बचपन की जितनी भी वस्तुएं थी उनको दिल से लगाकर अनुभव करती हैं कि काश भगवान श्री राम यहाँ पर होते, और वो इतनी बेसुध हो जाती हैं कि उन्हें याद नहीं रहता कि मतलब एक जगह से वो बस वहीं रुक के बैठ जाती हैं जब उन्हें भगवान श्री राम की याद आ रही होती है। फिर दूसरा जो पद है, दूसरे पद में ये बताया जाता है कि माँ कौशल्या राम के वियोग में दुखी जो घोड़े हैं उनको देखकर कहती है कि हे राम वापस आ जाओ, ये घोड़े भी तुम्हें इंतजार में वेट करते करते कमजोर हो रहे हैं। फिर है भरत सौगुनी इन्हें को बड़ो अंदेशो। सो यहाँ कवि ने बताया है कि माता कौशल्या द्वारा राम के वियोग में दुखी घोड़ों को देखकर पुत्र श्री राम से एक बार पुनः वो आने के लिए कहती हैं, आग्रह करती हैं और कहती हैं कि कैसे आप आओगे तो इन घोड़ों में एक दोबारा से एक जीवन आ जाएगा। तो इसी के साथ ये समरी यहाँ पर खत्म होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसी लगी और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।